अब आप Nagpur में वापस से जा रहे हैं, तीसरी बार आपका ये चुनाव है Nagpur से, तो ना तीसरी बार चुनाव लड़ रहे।
अब तीसरी बार चुनाव लड़ रहा हूँ।
तो वहां पे मैंने सुना कोई कह रहा था कि काहे पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। तो क्या सही है क्या कि nitin gadkari के टक्कर में कोई खड़ा नहीं होने वाला है वहां पे?
अभी कोई उम्मीदवार है तय नहीं हो पा रहा है, जिनको पूछा जाता वो नहीं बोल देते हैं। कोई ना कोई खड़ा होगा क्योंकि उनको भी खड़ा होने का अधिकार है। और चुनाव की लड़ाई जो होती है वो पार्टी के बीच में होती है, विचारों की मतभिन्नता के आधार पर होती है और जनता की अदालत में जनता जो निर्णय करेगा उसको स्वीकार के आगे जाना, यही लोकतंत्र का मंत्र है।
हम्म, हम्म। लेकिन आप कितने आश्वस्त हैं? आपकी पार्टी तो 400 प्लस की बात कर रही है, आप कितने आश्वस्त हैं अपने लिए और ख़ास करके अपनी पार्टी के लिए? क्योंकि 400 प्लस इज सम मेजॉरिटी, मतलब इस तरीके की मेजॉरिटी तो बहुत पहले सुना गया था, अब तो सुना नहीं जाता है।
देखिए, पहली बात तो ऐसी है कि मेरा जो चुनाव है वो तो रिकॉर्ड ब्रेक मार्जिन से मैं जीतूंगा। कितनी होगी आज नहीं बताऊंगा, पर मैं चुनाव निश्चित रूप से जीतूंगा क्योंकि 10 साल मैंने सांसद होने के नाते मैंने अपने कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों को अपने परिवार के रूप में माना है। डेवलपमेंट में काम हो, sports, कल्चर, सब कामों में बहुत इंटरेस्ट लेकर काम किया है। विशेष रूप से हेल्थ सर्विसेज में अच्छा काम किया है, तो मैं ये करते रहता हूँ।
हम्म।
दूसरी बात, जहाँ तक हमारी देश के चुनाव नतीजे के बारे में, तो मुझे विश्वास है कि 10 साल का हमारा जो परफॉर्मेंस है, मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने जो काम किया है, इस बार एक पॉजिटिव वोट सरकार के लिए हमें मिलेगा। अब ये जो 10 साल का हमारा काम हुआ है मोदी जी के नेतृत्व में, इसमें निश्चित रूप से एक पॉजिटिव वोट देश की जनता का जात, पंथ, धर्म, भाषा से ऊपर उठकर हमें मिलेगा और हम रिकॉर्ड ब्रेक मार्जिन से जीतेंगे और 400 पार निश्चित रूप से होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है।
आपका नाम फर्स्ट लिस्ट में नहीं आया, तो हम लोग सोच रहे थे अभी तक नाम क्यों नहीं आया, क्योंकि आपका नाम तो फर्स्ट लिस्ट में ही होना चाहिए था।
देखिए, ऐसा पद्धति ऐसी होती है कि पहले स्टेट लेवल के ऑफिस बेरर आते हैं, पार्लियामेंट्री बोर्ड के साथ उनकी मीटिंग होती है, फिर निर्णय होता है। तो पहली जो मीटिंग हुई उसमें मध्य प्रदेश, गुजरात और उत्तर प्रदेश 3 स्टेट के लोग आए थे। महाराष्ट्र की मीटिंग ही नहीं हुई थी और महाराष्ट्र की मीटिंग बाद में हुई और इसलिए मैं महाराष्ट्र से लड़ रहा था, इसलिए कोई कारण नहीं है। वो लिस्ट जब जाहिर हुई तब मेरा नाम आया।
तो इसी बीच में देखा गया कि उद्धव ठाकरे ने आपको जो है टिकट ऑफर कर दिया, कहा कि आप आइए हमारे हमारे साथ लड़िए और हमारे साथ आइए।
देखिए, मैं राजनीति में केवल एमएलए, एमपी और मंत्री बनने के लिए तो नहीं आया हूँ। संघ का स्वयंसेवक हूँ, भाजपा का कार्यकर्ता हूँ। हमारे लिए पार्टी सर्वोपरि है, देश सर्वोपरि है और ये बात को निष्ठा से पालन करता हूँ। तो मेरी पार्टी, मेरे सिद्धांत निश्चित रूप से मेरे लिए सर्वोपरि।
तो क्या उन्होंने आपको फोन किया था कि नितिन जी आइए हमारे साथ आइए और लड़िए?
नहीं, उन्होंने फोन नहीं किया था, ऐसा ही उन्होंने कहा हो, पर मुझे मेरी पार्टी को छोड़कर दूसरे किसी पार्टी में जाकर खड़े होने का सवाल ही नहीं उठता।
नहीं किया सिर्फ लेकिन।